Going concern concept, going concern concept क्या होता है? यानी चालू अस्तित्व की अवधारणा, चालू व्यवसाय की अवधारणा। As per concept as assumed that the business will continue to the exist for the long period in the future. यानी हम जो लेखांकन सिद्धांत है उसमें आपको बता रहे हैं कि इस अवधारणा के अनुसार जब भी कोई व्यक्ति बिजनेस स्टार्ट करता है वो चाहता है कि उसका बिजनेस लगातार फ्यूचर में, भविष्य में लगातार चलता रहेगा। The translations, the translation are record in the book of the business on assumption that the continue enterprises. और उसके अंदर जितने भी ट्रांसलेशंस यानी लेन देन रिकॉर्ड खाते रखते हैं, books of the business assuming that the continue enterprises, यानी उसमें जो खाते रखे जाते हैं, जो रिकॉर्ड रखा जाता है, जो ट्रांसलेशन की जाती है, वो लगातार बिजनेस बना रहे इसलिए की जाती है। It on the concept that we record fix assets at their original cost. और खातों के अंदर जो हमारी स्थायी पूंजियाँ, फिक्स एसेट का मतलब स्थायी पूंजियाँ, कंसेप्ट अवधारणा, ओरिजिनल कॉस्ट का मतलब जिस लागत पे आपने वो खरीदी है, प्रारंभिक लागत पर लिखा जाता है। इन इसके मुताबिक व्यवसाय में जितनी भी फिक्स एसेट की जाती है उसे जिस मूल्य पर आपने खरीदी थी उसी मूल्य पर दिखाई जाती है। And depreciation is charge these assets without reference of the market value. और उस पर लगातार डेप्रिसिएशन लगाया जाता है। डेप्रिसिएशन का मतलब जैसे जैसे मशीन काम करेगी, कोई भी फिक्स एसेट्स काम करेगी, उसके मूल्य में कमी आती है। मूल्य में कमी यानी गिरावट। जैसे आज मशीन कोई कार्य कर रही है तो उसमें कुछ ना कुछ कमियां आती जाएगी, तो वो उसके जो कमियां आती है उसको डेप्रिसिएशन बोलते हैं। जैसे कि मूल्य में जो कमी आती है, जैसे मान लिया एक मशीन है, आज एक मशीन 100 इकाइयाँ, 100 यूनिट बनाती थी, आज एक मशीन 100 यूनिट बनाती है और धीरे धीरे जैसे वो मशीन 6 महीने, 1 साल होंगे, 2 साल होंगे, 2-3 साल के बाद वो मशीन ना 100 इकाइयाँ नहीं बना पाएगी, वो म-, मशीन धीरे धीरे कम हो जाएगी क्योंकि उसके मूल्य में कमी आई है। समझ गई? या मान लिया कि 100 इकाई भी बनाएगी तो अच्छी क्वालिटी की नहीं बना पाती, तो इसको क्या बोलते हैं, डेप्रिसिएशन आते हैं। तो उसके मार्केट वैल्यू में जो गिरावट आती है वो उसकी डेप्रिसिएशन होता है। उसका for the example the machinery purchase will would last say next 10 year. हमने एक मशीन खरीदी है 10 सालों के लिए, the cost of the machinery will be separate over the next 10 year, calculation the net profit और लॉस ईच ईयर। और हम 10 साल तक लगातार उसका प्रॉफिट एंड लॉस निकालते रहेंगे, उसकी लागत को भी निकालते रहेंगे। Because the concept going concern the full cost of the machine would be not be trend expenses in the year purchase itself. और हम अपने खातों में उस मशीन की कीमत वही शो करेंगे जिस मस-, कीमत पर हमने वो मशीन खरीदी थी। The market value the fix asset Is revaluated the not record the balance sheet, यानी ठीक है बाजार के अंदर, मार्केट के अंदर उसकी रिवैल्यू होती जाती है, उसके मूल्य में कमियां आती जाती है, लेकिन हम उसे not record the balance sheet, यानी जो उसकी मार्केट वैल्यू है उसको हम बैलेंस शीट में शो नहीं करते। These assets not going the sold the near future, हम उसको मार्केट वैल्यू को इसलिए पुस्तकों में नहीं दिखाते क्योंकि नियर भविष्य में हम उसको सेल नहीं करनी है। आगे है it, it also because going concurrent concept that outsider party enter into the long term contract with B enterprises, because क्योंकि जो भी आउटसाइडर पार्टी है, आउटसाइडर पार्टी का मतलब जैसे कि बैंक्स है, गवर्नमेंट है, या हमारे, अ, डेटर्स हैं, हमारे, अ, आउटसाइडर पार्टी मान लीजिए जो हमारे व्यवसाय से माल कस्टमर्स हैं, वो जब भी हमारे साथ कोई कॉन्टैक्ट करते हैं या हमारे इन्वेस्टर्स हैं, वो फिक्स एसेट्स को ध्यान में रखते हुए हमारे साथ कॉन्टैक्ट करते हैं, हमारे साथ कॉन्टैक्ट में रहते हैं। Giving loans, purchasers, debentures and share enterprise, जो व्यक्ति ये ऐसे हैं। Other example of the is concept that prepaid expenses that the reservables value of the show the assets in the balance sheet because the benefit of the such enterprises will be recorded in futures. Also, without this con-, uh, concept, the classify current and fixed assets and short-term and long-term liabilities cannot be made such classify without different the justifications. यानी हम करंट एसेट्स या फिक्स एसेट्स है बिना किसी सुझाव के उसके, उस, उसके अंदर हम चेंज नहीं करते। नेक्स्ट है कंटीजेंसी कंसेप्ट। कंटीजेंसी का मतलब है एक रूपता, कंसेप्ट का मतलब अवधारणा, यानी, यानी जो एक रूपता की अवधारणा क्या है या एक रूपता की मान्यता क्या है। The concept state that the accounting principle and method should remain consistent from the year to others, यानी एक रूपता जब भी हम अप-, हमारे इस अवधारणा के मुताबिक प्रत्येक साल ईयर टू ईयर जितने भी हमारे लेखांकन हैं वो सारे एक रूपता की अवधारणा पर आधारित है, यानी एक जैसे हम खाते बनाते हैं, प्रत्येक साल एक जैसे सिद्धांत को ध्यान में रखते हुए हमारा लेखांकन करते हैं। This should not be change from year to year, हम उसको हर साल चेंज नहीं करते, यानी प्रत्येक साल एक जैसे खाते बनाएंगे। इसका मतलब नहीं आज अलग तरीके से खाते हैं, नेक्स्ट ईयर अलग तरीके से, या पिछले साल नेक्स्ट तरीके से था, ऐसा नहीं होता। प्रीवियस ईयर, फ्यूचर, प्रेजेंट, ठीक है, यानी जो हमारा फाइनेंशियल ईयर है जो इस साल चला हुआ है और नेक्स्ट ईयर जो आएगा, प्रीवियस ईयर जो बीत चुका है, हम इन सालों में कोई चेंज नहीं करते, हम एक जैसे खाते बनाते हैं, ए, ठीक है। जैसे In the order label the management to compare the profit and loss balance sheet different period and important. हम प्रीवियस ईयर, प्रेजेंट ईयर या नेक्स्ट ईयर में एक जैसे खाते क्यों बनाते हैं? क्योंकि हम पिछले सालों का इस साल कंपेयर करते हैं, पिछले साल की तुलना में इस साल प्रॉफिट कम हुए या ज़्यादा हुए, इस साल हमारे एक्सपेंसेस कम है ज़्यादा पिछले साल की तुलना में। और नेक्स्ट ईयर इसलिए लेते हैं क्योंकि पिछले सालों के आधार पर और इस साल के आधार पर हम अनुमान लगाते हैं, नेक्स्ट ईयर के लिए हम प्रोविजन बनाते हैं, नेक्स्ट ईयर के लिए हम जनरल रिजर्व बनाते हैं, इसलिए एक जैसे अकाउंट्स रखते हैं। Conclusion about the working of the enterprises, the firm adopt different accounting principle. The two accounting period of the profit current period will not be comparable with the profit of the preceding period. अगर हम दो सालों में, अगर हम पिछले दो सालों में अलग-अलग अकाउंट पीरियड अपनाएँगे, जैसे बताया डिफरेंट Accounting Principles, अगर हम अलग-अलग सिद्धांत अपनाएँगे टू अकाउंटिंग पीरियड में, यानी अलग-अलग सालों में अगर हम अलग-अलग रूल्स प्रिंसिपल अपनाएँगे तो profit will will not be compare, तो हम उन सालों के प्रॉफिट की आपस में तुलना नहीं कर सकते। For example the firm can choose an one of the several method of the depreciation. Example के तौर पे कह सकते हैं, यानी डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन लगाने की कि हमारे पास दस विधियाँ हैं, लेकिन हम प्लस वन क्लास में या प्लस टू क्लास में दो ही विधियाँ यूज करते हैं, एक स्ट्रेट लाइन मेथड और एक written down value method. Straight line, straight line value method का मतलब होता है सीधी रेखा पद्धति, रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड का प्रयोग होता है यानी घटती ह्रास पद्धति। Any other methods but the expectation the method once choose will be following contingency year after year. हम ए, एक बिजनेस के अंदर या तो आप स्ट्रेट लाइन मेथड यूज कीजिए या written down value method use कीजिए, यानी डेप्रिसिएशन लगाने का एक ही मेथड यूज होगा। अगर मान लिया हम किसी साल written down value method use करते हैं और किसी साल मान लिया हम स्ट्रेट लाइन करते हैं, तो दोनों सालों के प्रॉफिट अलग-अलग आएँगे, इसलिए हम उसको कंपेयर नहीं कर सकते। Likewise the method stock valuation making provision the likely bad debts remaining contingency with the previous years, otherwise decision taken in the base of the accounting मिले। इसी प्रकार से हम जो डेप्रिसिएशन लगाते हैं वो दोनों मेथड से लगा लिया, और एक स्टॉक वैल्यू, जैसे आपने कल मैंने बताया था ओपनिंग स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक दो प्रकार का होता है, ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक। जब हम क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यूएशन करते हैं वो भी एक ही तरीके से करनी चाहिए।
इसलिए कंटीजेंसी कंसेप्ट बहुत ही जरूरी है। यानी contingency concept should be taken means that does not allow a firm change the accounting method according to the changed of the business. अगर मान लिया हम अकाउंटिंग मेथड चेंज करेंगे तो बिजनेस का जो सिस्टम है, बिजनेस का मेथड, अकाउंटिंग पीरियड, वो भी चेंज हो जाएगा। आगे है अक्रूड कंसेप्ट। अक्रूल कंसेप्ट का मतलब हिंदी में बोलते हैं उपार्जित आय। In accounting accrual base of the use recording of the translations. Accounting accrual base of the recording. हम हमारी अकाउंटेंसी में उपार्जित अवधारणा का प्रयोग करते हैं, जितने भी लेन देन करते हैं उपार्जित आधार पर करते हैं। It provide more efficient information about the preference of the business enterprises as the compare the cash base. यानी it more efficient information about preference, हम कैश बेस को यानी जो नगद में माल के दिया जाता है उसको प्रेफरेंस देते हैं। Accrued concept apply equally to the revenue and expenses. जो उपार्जित अवधारणा है वो एक्सपेंसेस पे और आय पर इक्वली रूप से लागू होता है। Accrual concept revenue in the record when sale are made और service are rendered the material whether cash receive और नोट। यानी उपार्जित दार का मतलब ये होता है हमने माल बेच दिया, चाहे वो माल नगद भी क्या हो या कैश भी में भी क्या हो या उधार में भी क्या हो, हमने एंट्री कर दी कि माल हमने एक्स को बेच दिया तो उसकी उसी टाइम एंट्री होगी, हम उसका पैस एक्स से पैसे लेने का इंतजार नहीं करते, वही अक्रूड कंसेप्ट है। According this concept expenses are record in the accounting period in which they asset earning the revenue whether the cash is paid them or not. हम accrued accrued concept, accrual concept के मुताबिक यानी उपार्जित आधार के मुताबिक, उपा आधार यानी उपार्जित अवधारणा के मुताबिक हम एक्सपेंसेस का लेखांकन उसी टाइम कर देते हैं जिस टाइम हमने वो खर्चा किया है। जैसे कि मैंने एग्जांपल देता हूं आपको, मान लिया आपने पता है जैसे हम बीमे की किस्त है छः महीने में देते हैं, छः महीने में मान लिया एक बार हमारी किस्त एक जनवरी को आती है और एक बार हमारी किस्त एक जुलाई को आती है। और आप सभी ने पता है, मैं बार बार बोल चुका हूँ, हमारा जो फाइनेंशियल ईयर होता है, फाइनेंशियल ईयर एक अप्रैल से शुरू होता है और इकतीस मार्च को बंद होता है। तो इसलिए जैसे कि आपकी जो साल है स्टडी की वो भी एक अप्रैल से क्लासेस स्टार्ट होती है, इकतीस मार्च तक पेपर हो जाते हैं, तो इकतीस मार्च को रिजल्ट आ जाता है। तो इसलिए क्या है, अगर मान लिया हमने एक जनवरी को कोई बीमे की किस्त दी, खाता क्लोज कर रहे हैं हम इकतीस मार्च को, छः महीने के लिए किस्त दी है, तो छः महीने जो हमने एक जनवरी को किस्त दी है, छः महीने का पूरे होंगे, छः महीने तीस जून को पूरे होंगे, लेकिन खाते क्लोज कर रहे हैं हम इकतीस मार्च को, तो तीन महीने एक्स्ट्रा रह गए ना, जो तीन महीने एक्स्ट्रा रहे हैं उसका लेखांकन भी हम एक जनवरी को करेंगे, वही अक्रूड अक्रूअल कंसेप्ट है, वही उपार्जित अवधारणा है। यानी जिस टाइम आप कोई खर्चा करते हो उसका लेखांकन उसी टाइम पुस्तकों में करना उपार्जित अवधारणा हिंदी में। These the profit and loss accounting period show the true financial position. अगर हम ऐसा करेंगे तो हमारे जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, जो हमारे फाइनल अकाउंट है, trading and profit loss account है, वो सच्चाई प्रस्तुत करेंगे, अच्छे रिजल्ट निकलेंगे। Accounting period all expenses income related the accounting period record whether actual cash has been paid या रिसीव are not. हम हमारी पुस्तकों में उसी टाइम लेखांकन करेंगे, चाहे वो नगद में मिला, नगद में कोई रिसीविंग हुई है या उधार में कोई रिसीविंग हुई है। अगर हमने काम कर दिया तो लेखांकन, मान लिया हम, हम सर्विस का कार्य करते हैं, कोई भी कार्य करते हैं, मतलब प्राइवेट सर्विस का कार्य करते हैं, मतलब दुकान है हमारी, हम उसका लेखांकन उसी टाइम करेंगे जिस टाइम हमने उसका काम कर दिया। मान लिया हमारे मिस्त्री की दुकान है, किसी की हमने गाड़ी ठीक कर दी, अगर आप जिसकी हमने गाड़ी ठीक की है उसने हमारे को आज पैसे नहीं दिए, वो कहता है मैं दो दिन बाद या एक महीने बाद पैसे दूंगा, तो हम उसे खाते में उसी टाइम लिख देंगे भाई हमने मुकेश से दो हज़ार रुपये लेने हैं। इसका मतलब ये थोड़ा है कि भाई मुकेश जब दो हज़ार देगा तभी लिखेंगे, नहीं, हम उसी टाइम उसका लेखांकन करते हैं। ये यही है अक्रूअल कंसेप्ट, यानी जिस टाइम आप कोई ख-, कार्य करते हैं उसी टाइम उसका लेखांकन करना। ये तीन कंसेप्ट थे जो आपने कर, कल करके लेके आने हैं, कॉपी में भी लिखने हैं और आपने ये पढ़ने भी है और याद भी करने हैं। आज इतना ही, कल हम नेक्स्ट कंसेप्ट कराएंगे, जैसे कि बिजनेस एंटिटी कंसेप्ट है या मनी मेजरमेंट है, ये कल करवाएंगे, आज तीन ही।